अन्वर हुसेन की पहचान संजय दत के मामा, सुनिल दत के साले सहब या नर्गिस के भाई या फिर अभिनेत्री जाहिदा के चाचा जैसे कितने ही रिष्टों से की जा सकती है मगर वे सभी उस कलाकार के साथ अन्याई करने जैसी पहचान होगी क्योंकि अन्वर हुसेन मादा चदनवाई के पुत्र होने के अलावा एक ऐसे अभिनेता भी थे जो सहायक के रूप में जितने अच्छे से सकारात्मक भूमे काएं करते थे उतने ही वे खलनाई की में माहिर याद करें दिलिप कुमार की श्रेश्टतम फिल्म गंगा जमुना में जमीनदार अयाश साला बने अन्वर हुसेन करूप दर्शकों को कितना घुस्सा दिलाता था अन्वर हुसेन के अभिने के कारण दिलिप कुमार का टाकू बनना ज्यादा सही लगता है वही अन्वर हुसेन देवानंद की श्रेश्ट थमकृती गाइड में उनके ड्राइवर दोस्त गफूर के रोल में कितना सकारात्मक रोल निभा गए थे राजु गाइड से राजु स्वामी बने अपने विछडे दोस्त से मिलकर जिस अन्दाज में वे बेतहाशा रोते हैं और अंत में उपवास पर बैठे उसी मित्र के स्वास्ति के लिए मंदिर में नमाज पढ़ते दुआ मांगते अन्वर हुसेन भूले नहीं भुलाते उन्ही अन्वर को राजेश खन्ना की एक बहतरीन फिल्म बाहारों के सपने में आशा पारिक के साथ चुनिरी सम्हाल गोरी उड़ी चली जाए रे गाते देखो तो अपनी वीवी से चुपकर न्यमित शराब पीने वाले एक मौजीले पात्र में भी वो उतने ही जचते थे मगर अन्वर हुसैन हमेशा से चरित्र अभिनेता कहा थे अन्य चरित्र अभिनेताओं की तरह वे भी कभी हीरो थे उन्हें चांस भी दिया था एयार कारदार जैसे बड़े निर्माताने संजोग में उन दिनों अन्वर ओल इंडिया रेडियो में बतोर उधखोशक काम करते थे उनकी आवाज का दम देखकर सौरी सुनकर कारदार सहाब ने अन्वर को संजोग का हीरो बनाया परन्तु सिनेमा का परता अन्वर के लिए नया नहीं था वे बाल कलाकार के रूप में माता जदनबाई के कारण कुछ फिल्मों में आ चुके थे संजोग उपरांत भी दो-तीन फिल्म में पतोर नायक आई जरूर मगर हीरो बनने के लिए चहरा और विशेश तो टिकेट खिड़की पर तकदीर भी तो होनी चाहिए अनवर हुसेन के पास उस समय दोनों नहीं थे जिसका सबूत रंगमहल नामक फिल्म थी रंगमहल वो फिल्म थी जिसमें अनवर हुसेन ने पहली बार खलनायक बनना सुईकार किया था हीरो नहीं तो विलेन ही सही, लेकिन जब आपकी किस्मत साथ नहीं देती, तब आपको सूनी की खान से भी कोईला मिल सकता है अनवर हुसेन को खलनायक के रूप में प्रस्तुत करने वाली प्रथम फिल्म रंगमहल भी जल कर कोईला हो गई रंगमहल की नेगिटिव लेबोरेट्री में आग लगने की वज़ा से चल गई, फिल्म आई ही नहीं, वरना रंगमहल की नायका भी तो सुरयय जैसी बड़ी अभिनेत्री थी नसीब के सामने हत्यार रगते हुए अनवर भोपाल चले गए भोपाल में उन्होंने घी का व्यापार करना प्रारंब किया, पर नसीब ने उसमें भी साथ नहीं दिया, उसे छोड़ कपड़े का व्यफसाय किया, तो वहां भी खाटा आया भोपाल में कमाना तो दूर की बात थी, अपनी जमा पूंजी को अनवर कम कर रहे थे इससे तो बंबई अच्छा था, कि अभिनेता के तौर पर पैसे तो नहीं लगाने पड़ते थे, जो भी महंताना मिलता था, वो अपना होता था फिर माता और भाई भी तो थे, वापस आये मुंबई, जहां उनके भाई अक्थर हुसैन रोमियो जुलियट बना रहे थे उसमें अनवर हुसैन को लिया गया, मगर किन हालात में? रोमियो जुलियट में अन्ततहा अनवर को मिली फुमेका के लिए, पहले अन्य अभिनेता याकुप को लिया गया था परन्तु वे बिमार हो गए और एक्टर मजहर खान उस पात्र के लिए साइन हुए अब पलटती तकदीर का खेल देखिए, कि एन वक्त पर शूटिंग के लिए मजहर भी नहीं आ पाए परिनाम स्वरू, परिवार के लड़के अनवर को अभिनेता का काम मिला रोमियो जुलियट में तलवार बाजी के भी द्रश्य थे अनवर ने बाकाइदा तालीम ली और उन सीन्स को भी बखू भी किया नतीजा ये हुआ कि रोमियो जुलियट के लिए उस साल पत्रकारों की एक संस्था की तरफ से अनवर हुसेन को सम्मान मिला रोमियो जुलियट से अभिने की यात्रा जो फिर से शुरू हुई वो अंतक परकरार रही उनके पात्रों में भी विविदता थी हमराज में वे आर्मी के कैप्टन बने थे तो ननहा फरिष्टा में प्राण और अजीत के साथ मिलकर नन्ही बच्ची को अगवा करने वाले टाकू बने थे असली नकली में घर से निकले अमीर देवानंद को अपनी खोली में आश्रा देने वाले गरीब दोस्त भी अनवर थे फिल्मों के साथ साथ उनका संबंध सुनिल्दत और नर्गिस की संस था अजन्ता आर्ट्स के साथ भी कहरा था शायत सबको पता हो की अनवर हुसैन और अक्थर हुसैन नर्गिस के सौतेले भाई थे जदनबाई की गाई की परफिदा होकर मोहन बाबु ने इंग्लेंड जाकर डॉक्टर बनने का सपना छोड़कर उस काने वाली से शादी करने की हिम्मत उन दिनों में की थी शादी के लिए मोहन बाबु ने धर्म परिवर्टन कर अपना नाम अब्दुल रशीद रग दिया था और उनके परिवार वालों ने मोहन बाबु से अपने को अलग कर दिया नर्गिस का असली नाम फातिमा अब्दुल रशीद इसी वज़ा से था नर्गिस के लिए उनके दोनों सौतेले भाईयों में से अन्वर हुसेन का मेल जोल कितना अच्छा था ये सुनिल दत के साथ उनकी हुई शादी के समय भी पता चला था नर्गिस की जीवन कथा लिखने वाले टीजे एस जोर्ज के मुताबिक जब नर्गिस और सुनित दत ने आरे समाज में साथगी से शादी कर ली तब सबसे पहले वे दोनों हुसेन भाईयों से मिलने गए थे उस वक्त नाराज अक्थर हुसेन ने देर रात हो गई है ये कहकर नवदमपत्ती को मिलने से इंकार कर दिया था जबकि अनवर ने ना सिर्फ आशिरवाद दिया बलकि उनकी आखें खुशी के आशुओं से भर गई थी अनवर हुसेन दत्परिवार और अजन्ता से इतने अच्छे से जोड़े थे कि उनके साथ जवानों के मनुरंजन के लिए सीमा पर भी जाते थे इन स्टेज शो में बहुदावे कॉमेडी करते थे ऐसे एक सार्वजनिक शो में हमने उन्हें सुनिल्दत से एक परमाईश बड़े ही अनोखी अंदाज में करते हुए देखा था उन्होंने क्या कहा था ये तो याद नहीं है मगर इतना जरूर याद है कि उपस्तित सारे लोग काफी देड़ तक हस्ते रहे थे उनके जवाब में सुनिल्दत ने भी उसी हसी खुशी के माहौल को आगे बढ़ाते हुए कहा था मैं कैसे इनकार कर सकता हूँ एक तरफ चोरू का भाई दूसरी तरफ सारी खुदाई तभी चुटकी लेते हुए अनवर बोले दद साहब हमें तो बंबई के रोड पर आए दिन होती खुदाई के अलावा कोई खुदाई दिखती ही नहीं इतने हस्मुक इंसान को व्यस्तता के उन दिनों में लकवा का हमला हो गया अंतहा 1988 की पहली जनवरी के दिन अनवर हुसेन का इंतकाल हो गया झाल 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 झाल